नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Kedar Patil. मैं पेट का सर्जन हूँ, पुणे में प्रैक्टिस करता हूँ। पेट के कैंसर्स, वज़न कम करने के ऑपरेशंस और Hernia स्पेशलिस्ट हूँ। पुणे और सांगली इन दोनों शहरों में प्रैक्टिस करता हूँ। तो इस वीडियो में हम बड़ी आंत की कैंसर के बारे में हम जानकारी लेंगे। तो पहले आपको जानना ज़रूरी है कि बड़ी आंत की रचना कैसे होती है। तो बड़ी आंत की अगर हम देखें तो तीन हिस्सों में हम इसका देख सकते हैं। मेनली ये होता है राइट साइड का कोलॉन, ये होता है लेफ्ट साइड का कोलॉन। तो राइट साइड का कोलॉन माने ये चालू होता है, छोटी आंत जहाँ पे ख़त्म होती है वहाँ से चालू होता है। अपेंडिक्स एक पार्ट है उसका, और ये जाके लेफ्ट साइड को सेंटर ऑफ the body में मिल जाता है। इसके बाद हम इसको लेफ्ट कोलॉन बोलते हैं। लेफ्ट कोलॉन के descending colon, sigmoid colon, rectum और एनल कैनल, ऐसे चार पार्ट है। तो अपेंडिक्स से लेके गुदनलिका यानी एनल कैनाल या एनल वर्ज तक होने वाले कैंसर्स को colon, rectal and anal cancers बोला जाता है। तो पहली बात हम देखेंगे इसमें कि कैंसर होने के Causes यानी कैंसर क्यों होती है। कैंसर होने के सबसे सबसे बड़ा रीज़न है अगर आपके फैमिली में ये हेरिडिटरी है, आपके फैमिली मेम्बर्स में किसी को भी 40 साल के पहले अगर पेट का कोई या आंत का कोई भी कैंसर हुआ है तो उसमें आंत का कैंसर होने का संभावना ज़्यादा होता है। तो ये जेनेटिक रीज़न है। तो जिन लोगों को ये फैमिलीज़ में दिखाई देता है उनको थोड़ा फ्रीक्वेंटली और अर्ली कोलोनोस्कोपी करना ज़रूरी है। दूसरा रीज़न होता है एडिक्शंस, जैसे स्मोकिंग हो गया, तंबाकू हो गया, अल्कोहल हो गया। जिन लोगों का केमिकल्स के साथ बहुत ज़्यादा संबंध आता है तो इन लोगों में कैंसर होने का संभावना ज़्यादा होता है। काफ़ी सारे अन्य कारण भी है, पर ये दो सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं जिससे कैंसर हो सकता है। अब हम देखेंगे कि इसके लक्षण यानी साइन Symptoms क्या है।
कैंसर अगर राइट साइड का है तो जनरली ये थोड़ा देर से मालूम पड़ता है क्योंकि इसके लक्षण जल्दी पता नहीं चलते हैं। कुछ लोगों में अगर कैंसर की शुरुआत इस अपेंडिक्स की जगह में है तो उनको अपेंडिसाइटिस हो सकती है, जिससे इस बात का पता चलता है। कभी-कभी ये ऑपरेशन के बाद, अपेंडिक्स का ऑपरेशन होने के बाद पता चलता है। अगर दूसरी जगह कैंसर है राइट साइड में तो इस कैंसर की गांठ से थोड़ा-थोड़ा खून निकलने की वजह से काफ़ी सारे पेशेंट्स को एनीमिया माने हीमोग्लोबिन की कमी दिखाई पड़ती है। संडास में खून जाना दिखाई देता है। ये इस बात पे मैं थोड़ा ज़्यादा बताना चाहता हूँ क्योंकि काफ़ी सारे पेशेंट्स को संडास में खून जाता है तो इसे लोग पाइल्स से कंफ्यूज करते हैं या बवासीर से कंफ्यूज करते हैं। काफ़ी लोगों को फिशर भी हो सकता है, पर ये पाइल्स है, फिशर है या कैंसर है, ये एक उचित डॉक्टर ही बता सकता है, स्पेशली सर्जन, जो आपको अंदर से जांच करके बताए कि ये पाइल्स है, फिशर है या दूसरा कुछ हो सकता है। तो हमने देखा कि काफ़ी लोगों का ब्लड जाने की वजह से खून कम हो जाता है। दूसरा, जिससे उनको बहुत टायर्डनेस यानी थकावट महसूस होती है। दूसरा होता है संडास में खून जाना। तीसरा लक्षण हो सकता है नॉन इंटेंडेड वेट लॉस, मतलब आप वज़न कम करना चाहते भी नहीं हो तो वज़न कम हो रहा है। तो अगर आपके वज़न के दस टका वज़न कम हो रहा है छः महीने में विदाउट एनी एक्सरसाइज और डाइट, तो इसका जांच करना ज़रूरी है। काफ़ी लोगों में लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब भूख न लगना, तो ये सारे लक्षण हैं कैंसर के। अगर कैंसर बढ़ गया है, फैल गया है, तो ऐसे सिचुएशंस में चक्कर आना, खांसी में खून निकलना, बोन में पेन होना या अन्य लक्षण दिखाई देते हैं, पर ये लेट स्टेज कैंसर के लक्षण हैं। पेशेंट को अगर लेफ्ट साइड पे कैंसर का गांठ है तो ये गांठ धीरे-धीरे बढ़ जाता है, तो शुरुआती स्टेजेस में पेशेंट को अल्टर्ड बाउल हैबिट्स, मतलब कुछ दिनों के लिए पेशेंट को कब्ज़ होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है। कुछ दिनों के लिए जब गांठ पिघल के कम हो जाती है तो डायरिया होता है।
ये कुछ महीनों तक रहता है, उसके बाद इसको बोलते हैं अल्टर्ड बावल हैबिट्स। इसके बाद ये गांठ बढ़ती जाती है और जब ये 90 से पिचानवे टक्के संडास की जगह बंद कर देती है तब सिर्फ कब्ज़ का प्रॉब्लम रहता है, ये बढ़ता जाता है, साथ में खून निकलता है और उसकी वजह से पेट फूलना चालू हो सकता है। तो लेफ़्ट साइड के Symptoms अलग है, राइट साइड के आंत के कैंसर के लक्षण अलग है। रेक्टल कैंसर्स जो है, मतलब संडास की जगह के नज़दीक वाले जो एरियाज़ है या गुदनली का है, मलाशय है जिसे हिंदी में बोला जाता है, ये कैंसर्स में ब्लीडिंग ये पहला लक्षण जाना पड़ता है। अल्टर्ड बाउल हैबिट्स थोड़ा कम रहता है, सबसे पहला इनका लक्षण दिखाई देता है वो है ब्लीडिंग। संडास के पैटर्न में चेंज के अलावा खून जाना ये कॉमन बात है और वज़न कम होना, ये तीन चीज़ें, उसके साथ ही खाना कम खाया जाना, ये लक्षण है बड़ी आंत के कैंसर के। तो उसके अलावा अगर ये फैल गया है तो खांसी, चक्कर, पेशाब में खून जाना, जांघों में सूजन, ये सारी चीज़ें हो सकती है। और कैंसर की गांठ अगर पूरी तरीके से इस आंत को बंद कर देती है तो उस कंडीशन को बोला जाता है इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन। तो इसमें खाना आगे की तरफ जाना पूरी तरह से बंद हो जाता है, जिसकी वजह से पेट फूलना या वॉमिटिंग, उल्टी होना, ये सब चीज़ें हो सकती है। तो हमने देखा कैंसर होने के कारण क्या है और इसके लक्षण क्या है। ऑब्स्ट्रक्शन ये लेट लक्षण है, वैसे ही पेन यानी दर्द, पेट का दर्द ये बड़ी आंत की कैंसर का थोड़ा लेट लक्षण माना जाता है। जब तक पूरी तरह से ऑब्स्ट्रक्शन ना हो जाए या कहीं आजू बाजू के ऑर्गन्स में अगर ये फैल जाए तब जनरली पेन दिखाई देता पड़ दिखाई देता है हमें। तो ये हो गए बड़ी आंत के कैंसर के लक्षण।